नमस्कार दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में कॉंग्रेस की भारी जीत और सरकार बनाने की आएंसी टीवी की बात पर भारतिय जनता पार्टी के दो बड़े नेताओं ने भी मुहर लगा दी है इन नेताओं ने साफ तोर पर कहा है कि इस बार वहां कॉंग्रेस की सरकार बनने जारे हैं ये बात भारतिय जनता पार्टी की नेताओं ने कही है दोनों नेताओं ने आपसी बादचीत पे माना है कि भारतियों जन्ता पार्टी की गलत नीतियों और चुनाओं में मनमर्जी के खिलाफ लोगों ने वोट दिया है दोनों नेताओं की आपसी बादचीत का आडियो अब सोशल मीडिया पर खूब वैरल हो रहा है गौर्ट से सुनिए कैसे बीजेपी की भारतियों जन्ता पार्टी की एक महिला नेता कह रही है कि हिमाचल में आपकी बार कॉंग्रिस की सरकार तो तो डाड़े शेता माहल बीजेपीदा है थोड़ा थोड़ा यह नहीं ओरा में तो अच्छा होता है आम तौर ंटी हो जाते न आहां बारला अद्मी कोई लोकल तो है नहीं है और पारली सायड कैसा है पारली साइड तो आशा कोई वोट जाएगा अचाई हाँ, पार्णी साइड आशा कोई जाएगा यह तो सही बात है लास्टाइम भी आशा कोई गया था इस टैंग भी आशा कोई जाएगा आझी देकर ना वो ठीक बोलते हैं पार वाले अपने साथ से बोलते हैं पारवाले कहते हैं जी किसने जाना कंदला ठीक ठीक तो बस paragraphs है बदलो फिर भी कंदला पिर भी खनला कोई नहीं जाती mês बूटी उतार दे良् ORca पैदल जो 12 किल मीटर से बाहत अब 12 किल मीटर सही ह्दा रोनी बहुत यह पागल तो हमें नहीं बिल्कुल बिल्कुल मौल ते हैं इधर ही नियों पिजार नहीं हैं आप है प्रोटी ओन दी थी वह प्रूवाम आठा देखो जी मैं ता एक मोटी गाल जानी है मैं रिकेश पठानी की फोन किता है जी अधा बड़ा प्यार है वो कॉलेज चोंदा था तांदा सड़े कारांदा था अच्छा जी ते हुन उस बचारे दी सीट बदली नूरपूर तो देफ़ते पूर का देथी अच्छा ते मैं मैं फोन किता मैं के रिकेश क्या हल चाले सब्सक्राइब किता है मेरे सारे मंडल युवा मंडल युवा मोर्चा इतने भी थे वो मेरे कने फटेपूर चलिया है पर कहता है मुश्कल है कि फटेपूर इना दिवाक्फियत नहीं है जादा अच्छा केंदा है कि मैं एक पिंड गया उत्हे मैं पुछिया एक माता थी मैं की माता मैंनो वोट फाइं मैं तेरा बच्चा है बोलती न स्फरी हत्ट ऑटी न इस ऊथे अजू हुआ च्छा मैं के माता मेरे ते क्या गल्ती होईगी बोलती था है न सी जान देनी तो पूं हुँअ ते तेरे को क्यो वोट दाल आ है अच्छा तो कहता है कि उदर 57 लोगो तुम तो मुझे वोट डाल दोगे ना मिलकुल बोलते नहीं अंकल जी हमनी डाल रहे आपको वोट तो कहता है मैं के गल के ओई मेर तु क्या गलती हो गई जी बोलते देखो अंकल जी साड़ा अपना बंदा है ना लोकल चायो कॉंग्रिस है चायो कोई है और रोटी ख तौरी जूठियां पतला उठाव खेंगे है यह नहीं होएगा अधिय अपने लोकल की पाड़ा उठे तो उसने बोला कि कॉंग्रिस तो खतम होगी कहती काह खतम हो गई है सरकार तो बना रही है इस बार कॉंग्रिकुल आई एक अधायों मेरे भी आसाब मेरे बीसाब में यह हो रहा है कि आजानी है इसमें कुछ चूंकि यह हमारे बाले लड़ते रह जाने है और इनों ने सब्सकार बना जानी दूसरों तो मैंने शाड़ा उसे राए दस्तों के रही है साड़ा भी असी भी सोची की चलांगे और के पागल थोरी है असी 82-83 वोट रहे हैं इस कॉस्चेंसी के एक भी बंदा नहीं मिला जिसको टिकेट दे एक भी बंदा नहीं मिला बिल्कुल सही बात है सारी उमर असी दरियां युठानी शेवात है असी नंती जूठी पतला युठानी शेवात है वाँ भी वाँ आठी में पास बिंदी तो मैं बिंदी को बोटतूंगी मतलब मैं तो पागल और तो होगे शेवात है बार में तो आजकल हर बच्चे नहीं की हुई है वेग अपने से एक बात है अच्छा बार के आदमी को क्यों बनाना भगवान बिल्कुल देखो जी उनिस सो चब्वी में ना बीस सो चब्वी में ये पुनर से मंगकर होना है ठीक है हमारी है 68 कंस्टिएंसिया हिमाचल में फिर बढ़ जानी है 80 बन जानी है ठीक है 80 कंस्टिएंसियों में आख सोचो की उच्छा तो खुल जाएगी रिजर्फ तो रहेगी नहीं काथ के लिए पिर कोई नया बंदा आ जाएगा काफ्ट का हम उसकी नोकरी करेंगे तो देखो जी सुजानपूर आलिया ने सिटिंग चीफ निस्टर तूमल राइटा था था जी वो बोलते हैं कि इसके बाप का राज थोड़ी है कि हमीरपूर से उड़ता और सुजानपूर आ जाता है से बात है तो उसको अरा के बेज़ो मुड़के नहीं आएगा से बात है अच्छा रविंदर अभी जैसिंग पूर से उठा तो देरे चला गया से बात है यह तो खत्म करने वाला था मैंना इनके बोलते हैं बापे का राज थोड़ी है कि जहां दिल आया वहां कड़े होगा से बात है अच्छा किर्पाल पर मार पठान कोट का रहने वाला फटेपूर में खड़ा हुआ अच्छा उनार आए के बेज़े वापस यह तो बात है अच्छा रतन पाल सिंग अरकी से लड़ा थीप खास हम खास हमारे बड़े बड़े नेताओं का बच्चा था था लोका ने रहा के वापस नाला घड़ बेजिया कि जात्यु जिदर का रहने वाला हुदर जा जाए उद्र जाए एक हमारे बेवकूफ हैं पा हमारे जितना बेवकूफ कौन होगा बेवकूफ हैं कि हम किसी और को राजा बना रहे हैं किसी को टिकेट दे देते हम उसको जिता देते हैं किसी को दे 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 देते हैं किसी को देते हैं किसी को देते हैं किसी को देते ये थोड़ी बात होती है कि बिल्कुली ये समलिया भी बैकवर्ड एरिया है। भारते जनता पार्टी के जिस कारेकरता से वो बात कर रही है, उनके बारे में भी हमें जानकारी है, लेकिन पके सबूत नहीं होने की वज़े से हम उनके नाम का खुलासा नहीं कर रहे हैं। वैसे भी उनके नाम से ज्यादा महत्तपून है उनकी वो बातचीत जिसमें वो खुद अपनी ही पार्टी की हार की यानि बीजे पी के ही हार की बात कर रही है। वैसे ये आडियो पूरे सोशल मीडिया में गूज रहा है लेकिन आएंसी टीवी अभी इसकी पूश्टी नहीं कर रहा है। नमस्कार।